एस्ट्रोनॉट सुनीता विलियम्स और उनके साथी बुश विल्मोर को स्पेस स्टेशन ले जाने वाला स्पेसक्राफ्ट तीन महीने बाद धरती पर सुरक्षित लैंड हो गया है। तीन बड़े पैराशूट और एयरबैग की मदद से इसकी लैंडिंग हुई। स्पेसक्राफ्ट भारतीय समय अनुसार सुबह साढ़े तीन बजे इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन से अलग हुआ था। इसको धरती पर आने में करीब छः घंटे लगे। स्टारलाइनर ने नौ बजकर पंद्रह मिनट पर पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश किया। तब इसकी गति करीब 2735 किलोमीटर प्रति घंटा थी। यह सुबह नौ बजकर बत्तीस मिनट पर अमेरिका में न्यू मैक्सिको के white sand paper white sand space harbour में लैंड हुआ। बोइंग कंपनी ने नासा के साथ मिलकर यह स्पेसक्राफ्ट बनाया है। पाँच जून को इससे सुनीता और बुच को I S I S S पर भेजा गया था। यह सिर्फ आठ दिन का मिशन था, लेकिन तकनीकी दिक्कत के कारण इसकी वापसी टालनी पड़ी। अब यह स्पेसक्राफ्ट बिना क्रू के साथ पृथ्वी पर वापस आ चुका है।